हालो दोस्तों प्रिश्च वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पूजा फैसन बुटिक पे दोस्तों आद मैं आपको बाजू का डिजाइन बना के दिखाने जा रहा हूं दोस्तों बहुत ही सुन्दर बनने वाला है तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को अपने सब्सक्र खुआए यहमारी बाजू है और बाजू में हमें क्या गर्णा है जो हमने 20 सेंटर में निशान लगा रखा है अलाव प्रस से अगर हम दोनों को एक साथ में तलपट में ही रखके cut-in करते हैं तो यह छोटी बड़ी हो सकती हैं तिस वज़े से हमें दोनों बाजुओं को इस तरह से अलग-अलग कर लेना है एक साथ जो एक बाजु हमारी अंदर हो जाती है उस तरह से इसकी cut-in नहीं करनी है इस तरह से ह कि हमें इसमें निशान लगाना है यह आधा इंच का निशान लगाएंगे कि इस तरह से निशान लगा लेना है अब इसे हम कटिन करके निकाल देंगे कि यह हमारा एक इंच कपड़ा निकल गया है और इसका आधा इंच का दबाओ इस साइड का दोनों मिला गे एक इंच इस चार सूत हो जाएगा लो यह आप यह लिए पाईपन बना लेनी है रहत बनाने कวाद में हम पत्ति बना लेंगे पट्टी बनानी है दो सूत की इतनी चोड़ी आये हम पहले पट्टी और पाइपन बना लेते हैं जैसे हम नॉर्मली पाइपन बनाते हैं उस तरह से हमें पाइपन बना लेनी है डोरी वाली और पट्टी किस तरह से हम पलटेंगे वह हम बता देते हैं तो दोस्तों इस तरह से हमें सीधा इसे लगाना है कपड़ को मिस तरह से फोल्ड करके और पट्टी कितनी चोणाई रखने है उससाब से हमें सिलाई लगा देनी है अब हम इसका एक्स्ट्रा मार्जन काटके निकाल देना है और इसमें मार्जन हमें उतना रखना है कि जितना हमारी डूरी है उससे आदहा होगा मार्ज़न चलेगा पट्टी के चोणाई है उससे ज्यादा मार्जन इसमें नहीं रखनना पट्टी केन चुनाई से ठोड़ा सा में प्रती पलट लिए मार्किट में अराम से मिल जाती है जहां पे धागा वोगरा मटरियल जहाता है तो वहां से आपको 5 pin भी बनी बना इरिडिमेट मिल जाएगी अब हमें क्या करना है हम अख़वार में निशान उठाएंगे किस तरह से तो दोस्तों इस तरह से हमने यह पेपर ले लिया है अब पेपर लेने के बाद में हमें क्या करना है कि हम यह जो बाजू है हमारी हम निशान लगा लेना है हमारी बाजू की लंबाई यहां तक आ रही है अब हमें क्या करना है कि इस तरह से स्केल लेना है स्केल वह भी सीधी स्केल लेनी है में इस तरह से हम निशान लगाएंगे इसमें सीधा सीधा निशान लगाने के बाद में हमें नापना है डेड़ इं लगा लेंगे और इक यहां पर लगा लेँगे और इसी तरह हम एक यहां पर लगा लेंगे अब इन निशानों को havingin यह तरह से मिला देना है इस तरह से यह हमारी एक वाजू को निशान हो गया अब क्या गड में तो हमें बीच में Gaping छोड़के हम दूसरी बाजू काईशी पर निसान उठा लेंगे तो हमें क्या गरना हम पहले इतनी Gaping बीच में छोड़ देंगे मैं और अब हमें इसमें भी डेड़ इंच की चोड़ाई लेनी है एक निसान यहां पर लगाएंगे एक निशान बीच में लगाएंगे और एक निशान यहां पर किनारे पर इस तरह से लगा के अब इन निशानों को एक साथ मिला देना हमें अब मिलाने के बाद में हमें क्या करना है जो हमने पट्टी बनाई है आप इस तरह से एक्ष्ट्रा पेपर को कट कर सकते हैं उपर से भी और नीचे से भी इस तरह से अब में यहां से दो दो इंच पर निशान लगा लेना इस तरह से इस तरह से हम निशान लगा लेंगे इसमें और यहां से जितनी भी हमें पूरी पट्टी में इस तरह से दो दो इंच पे निशान लगा लेने हैं कि अब यह निशान हमारे लग चुके यह बाजू पर इसी तरह से हम पूरे में इसकेल की मदथ से मात कुम費 शाज लगा लेंगे सि हम यहां से इस तरह से रखेंगे कि इस तरह से कि इस तरह से हम पूरे मिली सान इस इстरह से उठा लेंगे आद़ने के बाद में हमक्या करना है डूरी करेंगे है तो तम यह इस तरह से रखेंगे और इसमें आधा ऐंच निसान से बाहर निकाल के रखना है कि हम जब दबाव देंगे तो हमारा इसमें मिला esas इस तरह से मिला देना है मिलाने के बाद में हम इसे आधायंच इधर भी एक्स्ट्रा कट कर लेंगे और इसी तरह से हम दूसरे कोने भी रखेंगे पट्टी को इस तरह से ने अपना हमें हम इस कोने में भी आधाइंच एक्टर दबाओ रखेंगे और इस तरह से हमें पट्टी में शिलाई लगा देनी है अगर दूसरी पट्टी को हम इसी पट्टी के उपर से रखके इसमें भी हमें आधाइंच का दबाओ देना है और हम इस तरह से लेकिन दोस्तों द्यार डगना कि जो निसान लगा है निसान से हमारा बाहर की तरफ शिलाई रहने चीए अंदर की तरफ नियाने चीए और इस तरह से हम इस नोग पे भी रखके नाप लेंगे और आदाइंच एक्स्टर मार्जन रखके कटिंड कर देनी हमे है अब इस तरह से हमें फेरिश वाले निस्सान पीर जाके आदाइंच एक्स्टर रखना है और यहां पे हम नापहेंगे कि आदाइंच हमारा यहां पर भी एसटर अनुआ थीये आथ उप इसी तरह से दूसरे में भी समय पूरे में इसी तरह से पट्टियों को सेट कर लेना है अब हम इस तरफ आ जाएंगे जो हमारी पट्टी नहीं अटेंच है तो इने भी अटेंच करना है अब इदर भी हमें निसान के बाहर यह सिलाई लगानी है थोड़ा सबसे एक सूप का हटके हम यह तरह पट्टियों को सेट करते जाएंगे ऐसे इन पट्टियों में जोलना ना किये इस तरह से हमें सेट करनी है पट्टियों को तो हमने इस तरह से पट्टियों सेट कर लिए अब हमें इसे बीज से तो दोस्तों इस तरह से हमें यह जो हमारा सीधा कपड़ा है हम उपर की तरफ रखेंगे और जो उल्टा कपड़ा है नीचे की तरफ और पाइपिन हमें इस तरह सीधे की तरफ उपर रखना है और इसका जो दबाव है हम बाहर की तरफ रखेंगे और पाइपिन है अंदर की तरफ इस तरह से एक बराबर का दबाव लेते हुए हमें पाइपिन के बिल्कुल किनारे से सिलाई लगानी है तो हमने इस तरह से पईपिन लगा लिये अब दोस्तों इस तरह से अंदर की तरब इसे फोल्ड कर देना है तो यह मारी बहुत ही फिनीशिंग से पईपिन निकलाएगी अब इसी तरह से हम चारों पल्लों में जो हमने अलग कर रखा है तो में पाइपन लगा देनी है तो दोस्तों इस तरह से हमें दूसरा भी पल्ला रखना है और यह में द्यान रखना है कि जो हमारा सीधा कपड़ा है ऊपर की तरफ रहना चाहिए कि दोस्तों एक चीज और हम आपको पताना चाहेंगे कि यह पाइप में सिंगल बूट से वैसे लगती है लेकिन यह डबल बूट से भी आराम से लगाए जा सकती है अगर आप इसके लगाने का तरीका अच्छी तरह से समझ पाएंगे तो कि दोस्तों हमारी जो सुई का नोख नोग से हम एक तरफ को यह बूट को शटा देंगे थोड़ा सा कि हमारी सुई लड़ने नपाया उससाब से इस तरह से यह इस तरह से सुई हमारी लड़नी नीची है अराम से चले तो दोस्तों अब यह देखिए डवल बूट लगा हुआ है हम इसी से पाइपिन आपको लगा के दिखाएंगे यह इन पल्लों में भी हमने पाइपिन इसी तरह से लगाई है एक पल्ला हमारा भी नहीं लगाए तो इसमें हम आपको किस तरह से रखना है पाइपिन हमारी अंदर की तरफ रहनी चीए और यह जो दबाव है इसका बाहर की तरफ अब हमें क्या करना है हम बिल्कुल इसके बराबर से रखके पाइपिन के किनारे से सिलाई हमें लगानी है तो देखिए दोस्तों यह बूट हमारा डबल लगा आसानी से आप इसमें मसिन भी थोड़ी तेज भी चला सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आती है अगर बूट आपको सिट करना आ जाएगा तो हम पिसी वीडियो में इसका भी बताएंगे कि बूट किस तरह से सिट करेंगे देखिए दोस्तों हमने पाइपिन लगा दिये बहुत ही अच्छी तरह से पाइपिन निकलती है इस वाले बूट से भी यह देखिए दोस्तों ना इसमें दबाव कम है ना ज्यादा बिल्कुल बराबर दबाव है तो इस तरह से आप भी निकाल सकते हैं बीना बूट करिए उस पट्टियों में हमें इसे अटेस्ट करना है जो हमारा थोड़ा सा नीचे इसमें प्लेन आ रहा है पट्टी नहीं लगी इसमें तो हमें नीचे मूरी की तरफ रखना है और यह जो हमने बराबर रखा है तो यह हमारा मुढ़े की तरफ जाएगा इस तरह से अब बिल्कुल हमें निशान के उपर रखके सिलाई लगा देनी है दोस्तो बिल्कुल पाइपिन के किनारे से सिलाई लगानी हमें तो दोस्तो देखिए बिल्कुल हमारी पाइपिन फिनिसिंग से लग चुकी है और यह double boot से ही लगी है दोस्तों हम भी यह वीडियो आपको डालेंगे बनाके कि इस double boot में भी हम pipe in finishing से कैसे बना सकते हैं और कैसे pipe in हम लगा सकते हैं और कैसे हम pipe in set कर सकते हैं यह सारा step by step किसी वीडियो में हम बताएंगे तो इसी तरह से हमें इस side भी पट्टी set कर लेना है और दोस्तों एक चीज का हमें ध्यान देना है कि अगर हम बाजू का armon चांट लेते हैं पहले तो इस चीज का भी हम ध्यान रखेंगे कि हमारी एक तरप की बाजू का armon चैटा हुआ है तो इस तरह से हमें इस्चीज का भी बिल्कुल ध्यान लखना है बारिखी से कि हमारी बाजु है इस side की तो इदर का हमारा armhole नहीं चटा हुआ है और इसका armhole चटा हुआ है तो आप इसे बहतर है कि armhole पहले न चाटे तो इसमें क्या है कि अगर जैसे by chance इदर उदर की बाजु लग भी गई तो आप इसे पहले पट्टी डिजाइन बनाने के बाद में आर्मॉल को बाद में भी छाट सकते हैं तो इसे भी हम सेट करेंगे सिलाई से देखिए हमने बाजू को बहुत ही फिनिसिंग से सेट कर दिया है इसी तरह से हम दूसरी बाजू को भी सेट कर देंगे और यहां पर हमें एक पैर की सिलाई हटके लगा देंगे ताकि हमारा जो नीचे का दवाव है फिनिसिंग से वो भी बैट जाए तो हमने इस तरह से दोनों बाजुओं को त्यार कर लिया है अब हमें नीचे यहां पर आप पाइपिन भी लगा सकते हैं यह इसमें पट्टी भी लगा सकते हैं तो हमें पट्टी लगानी है इसमें तो हम पट्टी किस तरह से लगाएंगे वह अभी आपको बता रहे हैं कि हमें पट्टी किस तरह से लगानी है तो दोस्तों इस तरह से हमें सीधे कपड़े में इस तरह से अब हम इसे बाजु में लगाएंगे अब बाजु में लगाना कि इस तरह से यह हमारा जो उल्टा कपड़ा है उल्टे की तरप से इस तरह से रखके एक पैर का दबाव लेते हुए हमें सिलाई लगा देनी है अब इस कपड़े को हम बाहर की तरफ इस तरह से नाखून बाहर की तरफ बाजू को करके इस तरह से हमें नाखून लगा देना है नाखून सही है हमारा कपड़ा फिनिसिंग से बाहर की तरफ फोल्ड हो जाता है देखिए इस तरह से फोल्ड हो गया अब हमें क्या गरने धागा हम रेट कलर कर लगाएंगे कि हमारा धागा उपर येलो कलर का अच्छा नहीं लगेगा पट्टी के उपर तम इसमें रेट धा सिलाय लगाएंगे इधर किनारे की अब इस तरह से शिलाय लगाने के बाद में हम पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे और हमें चितनी चोड़ पट्टी रखनी है यह उस tentang से यह चोड़ कर लगा लेना है fresh और दूसरी बाजूंए भी लगा लेंगे जो दूस्तों एक बार हम और आपको बता देते हैं कि हमारा बाजू को सीधा है हमें इस तरब से पट्टी को नहीं रखना हम बाजू को इस तरह से उल्टा करेंगे उल्टा करने के बाद में हम पट्टी को इधर से रखेंगे यहां से और एक पैर का दबाव लेते हुए हमें सिलाइ इसमें लगा देनी है और इस तरह से हम सिलाइ लगाते हुए तरह करके कपड़े को नाखून माद देनी इसमें तेमारब बाहर की तरफ तरफ फिनिसिंग से पल्टा जाएगा इस तरह से अब हमें लब की सिलाइ इसमें लगा देनी जैसे हमने दूसरी बाजू में लगाई है पहली बाजू में अब हमें जितना भी चोड़ी पट्टी रखनी है उसके इसाब से हमें कपड़े को अंदर फोल्ड करके हम सिलाइस पे लगा देंगे लगा ईंदर-उट्सरी वढ हमें लगाई हमें लगा देंग। कि इस तरह से हमने इस बाजू में फट्टी लगा दिये हैं यह हमारी दोना बाजू हो गई है तैयार अब इसे हम जमारा निसान लगा हुआ है इस निसान पर हमें शिलाय लगा के कमीज में लगा देना है तो दोस्तों कमेंट्स में हमें जरूर लिखके बताएं कि आपको डिजाइन बनाने में कैसा लगा अगर कुछ दिक्कत होती है तो हमें जरूर लिखके बताएं और नहीं भी अगर दिक्कत लगती है तो भी हमें कमेंट्स में लिख के बताएं कि यह बाजू डिजाइन बनाने का तरीक आपको कैसा लगा हां दोस्तों एक चीज का ध्यान रखना कि यह जो हम बाजू चड़ाने के बाद में जो हमारा यह पेपर है हम इसे अख़बार को निकाल देंगे क्योंकि दोस्तों जो हमारी एक वीडियो बारा लुए है उसका बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है जिसका हमने गला जिसका बड़ा हो जाता है तो उस गले को हमने डिजाइन बढाके छोटा करके बताया है तो उसमें क्या है कि हमने अख़बार तो निकाल दिया लेकिन बत आने पार क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि बाजू का जो पेपर है यह निकालना है कि नहीं निकालना है तो दोस्तों आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि अख़बार हमें निकालना ही होता है नहीं धुलाई में वैसे भी गल जाएका तो कपड़े को भी थोड़ा खराब कर सकता है तो इसलिए हमें बढ़ाने के बाद में पेपर को निकाल देना है तो दस्तों अगले वीडियो मिलते हैं कुछ नया लेके तब तक के लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग